Hello DC fans, welcome back to my channel Daastan TV तो एक बहुत जादा unexpected news निकल के आ गई DC universe की Superman movie को लेके तो reports निकल के आ रहे हैं कि Prude Taylor Wins Park Kent यानि कि जो father रहेंगे Clark Kent के अर्थ वाले father उनका role ये play करेंगे ये news confirm होके निकल के आ गई है बहुत जादा unexpected news ये रही fan casting तो बहुत से actors की चल रही थी कि इनको Park Kent का role play करना चाहिए या इनको play करना चाहिए लेकिन finally information निकल के आ गई है कि True Taylor Wins play करेंगे Park Kent का role अच्छा guys इन actor को जो मैंने देखा इनकी pick तो मुझको याद आए कि मैंने शायद इनको बहुत से movies में देखा हुआ है फिर मुझको याद आया identity नाम की एक psychological thriller movie है Hollywood की शायद आप में से बहुत से लोगों उनने देखी होगी one of the best psychological thriller है Hollywood की वो तो उसमें इन्होंने villain का role play किया था प्लस इन्होंने Constantine movie में भी role play किया है The Walking Dead franchise में भी ये नजर आये है यानि धेर सारे different genre के projects में इन्होंने work किया हुआ है actor बहुत ज़्यादा कमाल के है अच्छा एक और चीज़ ये जो pick हैं की ये pick बहुत ज़्यादा viral की जा रही इस तक social media पे की ये actor आप park end का role play करेंगे तो बहुत से लोग ये confused हो रहें कि ये तो इतने सादा बूढ़े भी नहीं लग रहे है तो ये कैसे Superman की father का role play करेंगे तो guys मैं बतातूं ये जो इनकी particular pick है ये दरसल पुरानी pick है I think 2002 या 2003 की ये pick है इनकी latest pick ये रही आप देख सकते हैं old और experienced actor ये है तो ये कहा जा रहा है कि Prude Taylor Wins role play करेंगे Park end का DC Universe की Superman movie में हम अल्रेड़ी जानते हैं बहुत से iconic actors ने Park end का role play किया है DC Universe के live action में लेकिन हम जानते हैं कोई भी comic book character होता है तो character is always bigger than the actor यानि कि ये roles एक मशाल की तरह होते हैं इसे athlete मशाल पकड़के Olympic की एक athlete से दूसरे athlete को देता है उसी तरीके से एक actor से दूसरे actor roles जाते जाते हैं ऐसे ही legacy आगे बढ़ती है comic book movies की तो character is always bigger than the actor कोई भी character किसी actor का महताज नहीं है अगर कोई आके ये कह रहा है कि ये actor अगर ये role play नहीं करेगा तो मैं ये movie देखना बंद कर दूँगा और boycott करूँगा या ये director इस movie को डिरेक्ट नहीं करेगा तो मैं movies देखना छोड़ दूँगा इस universe की और इसकी movies को boycott करूँगा ये बहुती ज़ादा गलत thinking है क्योंकि character is always bigger than the actor अच्छा guys मैं एक चीज़ आप से पुछना चाहूँगा comment section में ज़रूर आप जवाब दीजेगा आप किस तरीके का dynamic चाहते हैं DC universe के Superman में जैसे कि हमने कई बार देखा है कि कुछ versions में हमको ये दिखाए गया है animation, comic या live action कि जो park end होते हैं उनकी death हो जाती है और बाद में Superman उनकी कही हुई बातों को follow करता और एक superhero बनता है लेकिन कुछ versions में हमको ये भी दिखाए गया कि Clark and Superman बन चुका है यानि वो crime fighting करने लगा है तब भी उसके mother father जो earth वाले हैं दोनों जिन्दा है तो वहाँ आप एक different type का dynamic दिखाए जाता है कि वह superhero भी है और वापस वह small will lot के भी आता है अपने दोनों parents से मिलने तो दो तरीके के versions हमको हमेशा DC universe में दिखाए गए हैं जैसे man of steel और Superman and Lewis में हमको ये दिखाए गया था कि Park end की death हो गई थी लेकिन guys आप क्या चाहेंगे क्या DC universe में same concept follow हो जो Superman and Lewis और man of steel में हुआ था कि father की death हो जाती है ये आप ये चाहते हैं कि DC universe में जो father और sun के dynamic है ये चलता रहा है ताकि हमको कुछ different देखने को मिले Superman and Lewis या man of steel से please comment section में ज़रू बताइएगा और आपको क्या लगता है क्या ये actor एक अच्छी choice है पाक केंट के रोल के लिए please comment section में ज़रू बताइए